परणाम महारानी जी क्या बात है? आज आप कुछ हम से रूठी हुई हैं? कितना विलम कर दिया? हम आपके कब से प्रतिक्षा कर रहे थे? विलम तो हो जाता है पर अब तो आपको खोथवाल बना दिया गया है ये सब आपकी किर्पा है ये क्या महारानी महारानी लगाए रखते हो? तो फिर क्या का? हम आपके पिंगला हैं हमें पिंगला कहिए और यहां आके बैठिए हमारे पास जरूर क्यों नहीं पिंगला जी? कहिए? क्या करूँ? अब महाराज और विक्रम से भी तुद्ट लगता है महराज महराज तो हमारी मुठी में है और विक्रम विक्रम हमारा कुछ नहीं बिगार सकता फिर भी नोकर नोकर ही होता है नहीं नहीं आप हमारे दिल के मालिक है तो ये सारा राज ये आपका ही तो हुआ तो फिर ठीक है ये बात है तो फिर दर काहिए जी हाँ, आप नी संखो छोकर यहाँ आईए खुकम कीजिए आईए, हम चोपड़ खेलते हैं अवस्य क्यों नहीं लीजिए, पहली चैल हमारी ये लो, हमने भी चल दी चाल ये लीजिए लगता है कोई आ रहा है अब क्या करूँ नहीं? आप जन्दी से इसके नीचे चुक जाएए, जन्दी कीजिए भापी जी के मेल मैं मैं आया था सेल मैं फूले के के वाड़ बढ़ गया भापी जी के मेल मैं मैं आया था सेल मैं फूले के के वाड़ बढ़ गया बापी जी के महल मैं मैं आया था सेल पूल करके वाल केरे बापी रूप गजब का गोळा गजब का गोळा मैं बेकर में सून सादा बोला सादा बोला रहे पंदरा सोडा का ल्यवार पंदरा सोडा का ल्यवार बड़ क्या घापी जी के महल मैं मैं आया था सेल मैं पूल करके वाल पड़ क्या भापी जी के महल मैं मैं आया था सेल मैं पूल करके वाल पूल करके वाल जारती तरतर करती जैसे कोई सोस नागनी बैरती नागनी बैरती रह या तरती ले गई प्यवार धरती ले गई प्यवार पड़ भापी जी के महल मैं, मैं आया था सैल मैं, तुने कईके वाड पड़े गया भापी जी के महल मैं, मैं आया था सैल मैं, तुने कईके वाड तेरा गनकी छोट्री ओट्रे ओट्रिले आराले चीजे दूसेरी क्यों लागी ठहरने लागी ठहरने रहवा परने पीसरही जाड़ परने पीसरही जाड़ पड़ गया भापी जी के मैल मैं मैं आया था सेल मैं छूले के के वाड पड़ गया भापी जी के मैल मैं मैं आया था सेल मैं छूले के के वाड हार के गूणी गा एता सुबश्याम गाएचा सुबश्याम कदे ना कदे तैसी दी हो जाएंगे काम तेरे हो जाएंगे काम रह मांगे राम जुका कनाड मांगे राम जुका कनाड पड़ गया तंगला जी के महल मैं मैं आया था सेल मैं फूले के के वाड पड़ गया भाती जी के महल मैं मैं आया था सेल मैं फूले के के वाड पड़ गया भाती जी के महल मैं मैं आया था सेल मैं फूले के के वाड भावी कैसी बाते करती हो अपने गर में हमने इजाज़त लेनी पड़ेगी अभी जो इंसान था गर में वो इंसान कहा है यहां कोई नहीं है पुम्हारे नियत में खोड़ है तुम अपने भाइबी कईशी बाते ऑप कर रहे है लेकिन फिर भी हम आद जोड़ कर आप आपके सामने यही परातना करते हैं। तो दिखाई नहीं दे रहा है यह तो पीछे का रास्ता है आपने उसे निसान को पिछे से निकाल दिया है आज तो निकाल दिया लेकिन शो दिन चोर की होते हैं एक दिन सागा भी आता भाबी यह द्यान रखना तुम अपने भावी में शक कर रहे हो अपनी सगी भावी पर हम आपकी इज़त करते हैं आप हमारे मा की समान हैं लेकिन जो बातें बार बार मा आपको कर रहा हूं आगे इस महल में नहीं होने चाहिए तुम्हारी नियट में खोट है तुम तुम बहुत दिन से मुझे परिशान कर रहे हो आज आगे का महराज को गल्ट बातें कर रही हो भाभी, मैं तुम्हारा बेटे की तरह हूँ और आप हमारी मा की तरह हैं, कैसे इल्जाम लगा रही हैं आप हमारी उपर, उस बात को दबाने के लिए, महराज को क्या आने दे, आज मैं भी बाई साब से बात करूँगा, ये बातें बहुत दिन से मैं जो देख रहा हूँ, सेन नहीं होती है, ठीक है, तो आने का आज महराज को, मेरा जीना हराम किया हुआ है, तुम छुप छुप कर मुझ पे, मुझ पे निगरानी रखते हो, मैं यहां की मालकीन हूँ या चौल, कैसी बातें करती बाभी, जो कुछ हैं आपको पता है, मापक बचा हूँ, ज्यादा बातें आपको नहीं कहता, लेकिन जो बात आज मैंने इस महल में देखी, आज के बाद नहीं दिखाई देने चाहिना वरा इसका अंजाम, आज महराज को आने तो, या तो तुम रहोगे इस महल में, या मैं, निकलिए, अब ये मेरे पक्षमे से आप निकलिए, हैं, चांदीन रात की तरह जगमगाने वाले महल की ये हालत, और ये कौन, कौन, हमारी प्रानों से प्यारी पिंगला, क्या बात हुई रानी, आज इस कदर बाल बिखराई, स्रिंगार बिरसराई, इस तरह लेटने का कारण, बतलाब बतलाओ रानी, क्या कारण ह प्याचित अधीर है, या किशिने कुछ कहा है, स्रस्र्स बतलाओ रानी, अगर किसी आँखों ने सुमारी और कुदृष्की उठाई हो, तो उन आँखों को निकलवा दूआँगा, किसी हाथ ने सुमारी और कु तरह से बढ़ने की कोशिश की, उन हाथों को तलवा दूआ अगर किसी जुबान ने तुमें आफ शब्स करे तो इस जुबान को किचवा डूंगा सच सच बताओ रानी सच बताओ क्या बात है रानी ऐ आजुब और आज तक कभी इस तरह तो थूल विि नहीं दिखाई इस तरह कारण रूप मेढया प्र आज क्या चला रहा है बोलो रानी इस तरे धूल में विश्री तो है क्यों लेटी पड़ी हो क्या कारण है हुथे क्यों तड़े पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े भरतार हुथे क्यों तड़े पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े भरतार तेरे तै पन्याना चाती हाई अंदेर गोबार महल मरे दिवाना बती उथे क्यों तड़े पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े भरतार तेरे तै पन्याना चाती हाई अंदेर गोबार महल मरे दिवाना बती उल्थे क्यों तड़े पड़ी मेरी नार सब जानू सू थारा बीरा का जुनसा हो मता सब जानू सू थारा बीरा का जुनसा हो मता कीब पड़ूंगे कुए में खन लाग जा पता पता कि खता होई मेरी से पता कि खता होई मेरी से ना अपने घर चली जाती गर गर में चूत मार लिपार मर मान सपन चाती उथ क्यों तड़े पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े भर सार तेरे तै पोल्याना चाती आए अंधेर गोपार महल मर दिवाना बती उथ क्यों तड़े पड़ी मेरी नार बगबावडी मेल हमेली सब तेरी जायदार रह सब तेरी जायदार तेरे बोला मैं सुन सुन पड़ी जपती के मराद बगबावडी मेल हमेली सब तेरी जायदार रह सब तेरी जायदार तेरे बोला मैं सुन सुन पड़ी जपती के मराद भगबावडी मेल हमेली सब तेरी जायदार रह सब तेरी जायदार तेरे बोला मैं सुड़ सुड़ पड़ भी छाती के मराद तिरी तेवाद ये कौन प्यारा से यो सब देश नगर थारा से यो सब देश नगर थारा से हडे मेरा वोए ना सथी इसा किसने के कैदी या दान रहे तो रो रो एक राकी उठ को तऴ पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े फल कार तेरे तै बोला ना चाती आये अंधेर गोबार महल मैरे दिवाना पती उठ को तऴ पड़ी मेरी नार बरे बरारे मला मतिसे रोप दिये चाले इब खोल कैदी रोप दिये चाले गुंदी और नारे रप जया काले मूती नाग तेरे उस विकर माने आग बाड़ दी गेरे कैपती आये उसे बगत पाया दोशा लगावे या जोलम भरी गाती उठ क्यों तऴ पड़ी मेरी नार बाड़ पाया जोलम भरी या जोलम भरी गेरे नार बैठ गए तो बंदर से घर के मृझे राम मेरा योग फाईला छुटैगा मर के किसे नारी नारी बैठ गए तो बंदर से घर के रे बंदर शिखेर के जीरी मांगे राम मेरा योग पैंडा छुटे गमर के लार करके जाग वैठ समाई थार गोणुआ की बनू लुगाई लार करके जाग वैठ समाई थार गोणुआ की बनू लुगाई मेरी ना और बड़ी छती लोग बिन आई मरवाद देखियो याशी लिख सताती कूठ कोठ है पड़ी मेरी मार मने अतना छेड़े फर तरे थै बुल्याना चती अंधेर को बार महल मेरे दीवाना बती उत्थ क्यूं तड़े पड़ी मेरी नार मने मत ना छेड़े घर कार तेरे तै बुल्याना चती अंधेर को बार महल मेरे दीवाना बती उत्थ क्यूं तड़े पड़ी मेरी नार कि अधिक शच्चत बताओ रानी कि तुम्हारे आविश्वास का कारण क्या है कि आप कारण सुन सकेंगे हाँ क्यों नहीं बताओ तो कारण आपका भाई है कौन विक्रमा जी हां क्यों ऐसा उसने क्या किया वह हमें कई दिनों से बुरी नज्जरों से देख रहा है नहीं तो तुम भी नहीं बोल सकती लेकिन विक्रम कहीं ऐसा तो नहीं रानी कि इसकी ममता में हरकतों को तुम गलत अंदाज में ले जा रही हो महराज क्या हमें ममता की नजरों और गलत नजर में अंतर करना नहीं आता विश्वास नहीं होता रानी कि विक्रम और इस तरह महराज ने आज़ हम पे विश्वाश की दिये विश्वाश है रानी तुम पर पुरा विश्वाश है लेकिन विकरम पर भी तूए विश्वाश नहीं कर सकता महाराज वा पिछले काई दिनों से हमें तंग कर रहा है ठीक है रानी अगर ऐसा है तो हम महल में बुलवा कर विक्रम से सारी बाते पूछेंगे और फिर ही कुछ कह पाएंगे तुम उठो सरिंगार करो देखो तुमहारा इस तरह रहना हमारे दिल को अच्छा नहीं लगता अगर विक्रम ने कोई गलत हरकत की भी है तो हम कसम काते है रानी तुमारी कुछ से वो सजा देंगे कुछ ताजिंदगी याद रखेगा उठो रानी सिंगार करो जी महाराज हम चलते हैं रानी है प्रणाम बड़े भाई प्रणाम भाईसाब विक्रम आजकल हम तुमारे बारे बहुत कुछ सुनने लगे क्या सुनने लगे हैं बड़े भाई ज़रा हम भी तो सुने आजकल तुमारी हरकते कोफ ऐशी ऐसी होगती जा रही है क्यों एकिसी की दिल को दुखा भी पहुंचता है कैसी बाते कर रहे हैं बेड़े भाई मैरी कुछ समझ में नहीं आ रहा पहले क्यों बजा रहे हैं सच सच बताओ क्या बात है तुमारे बारे में किसी वेक्टी ने ऐसी बाते कही है जिए सुनकर हम जबके बेचेहर हैं कि हमारा विकरम भाई ऐसी ओची हरकते भी कर सकता है क्या सुना है बेड़े भाई किसने क्या कह दिया आपको किसने क्या कहने वाला कोई आम आदनी नहीं आम व्यक्ति नहीं हमारे दिलों की राणी इस राज्य की पट्राणी और तुमारी भाई है कौन वो पिंगला बेकरम आज तुमारी हिम्मत कैसे हुई कि अपनी प्यारी भाई का नाम इतनी बेयाद भी से लेशको बोल गए कि वो इस राज्य की पट्राणी और हमारी राणी है बिल्कुल ठीक कहा बड़े भाई लेकिन अपनी आखों की पट्री उतारो जो पिंगला नाम की आपकी आखों पर पट्री बंदी हुई है ने उसको उतारो बड़े भाई पिंगला भाई भी एक दन आपकी ना कटवा देगी बेकरम सच कड़वा होता है पिड़े भाई उची आवाज में क्यों बोले सच कड़वा होता है अगर मैंने आपको उसकी सचा ये बता दी आप खड़े ने रसकोगे समीन पर गिर जाओगे किसकी बात का विश्वास करों उधर पिंगला इसकी शिकायत करती है इसे गलत बताती है और ये पिंगला को मिकरम मैं से महलों से उसकी बात के सुनकर आ रहा हूँ उसका हाल देखकर आ रहा हूँ तुमारी योची अरकतों से उस बचारी के दिल पर जो बीती है जाकर देखकर आ रहा हूँ दो लिसित होई सोला संगार बिसलाई किस कदर रो रो के उसने तुमारी शकायत करी मुझे तुम से ये उमेद नहीं थी बड़े भाई आपको मैं बाप की जगए समझता हूँ और हमारी भाबी को मा की जगए लेकिन अब वो मा कहलने के लाइक नहीं है नहीं है नहीं है बेकराँ तुमारी अंदर थोड़ी सी भी गैरत है तो मेरे सामने से निकल जाओ और आइंदा कभी मुझे भाई मत कहना खुब कहा बड़े भाई खुब कहा वो दिन याद कुरो जब मेरी उमर 6 साल की थी माता जी का देहान थुआ आपने ये कहा था मैं इसकी माभी बनूँगा भाप भी बनूँगा आज भाई गी बातो माधर मेरे को बार बार कितनी बाते कह रहे हो अब मैं जूट नहीं कह रहा हूँ ना पिंगला जूट बोल सकती है जरूर तुमने कोई ऐसी हरकत की है जो उसके काबले परतास नहीं रही तब ही उसने आपर आरोप लगाए है इसंपे ये जूटा आरोप है बढ़े बाई मैंने भाभी को कुछ भी नहीं कहा मैंने भाभी के महल में गईर इंसान को देखा बढ़े बाई तूहाँ से ज़्यादा परता जा रहा है मैं सच कहर रहा हूँ मेरी बात पर विश्वास कर रहा है इन्ही आखों ने देखा किसी गर इंजान को आखों देखा जूटा भी हो सकता है हमारा आखों देखा जूटा पिंगला जो कहती वो सच सच है क्योंकि आज तरफ पिंगला ने कभी चूट नहीं बोला और तेरी लड़क्पन को देखकर तेरी लड़क्पन के उमक को देखकर हर एक बात सच लगती है कि पिंगला जोने कही है वो सच ते कही है तुने जरूर उसकी तरह बलत ठाकत से देखा है मैं तुझे ऐसी सदा दूँगा तुरा वो हाल कर दूँगा कि तुटा जिन्द की याद लखेगा वाँ बड़े भाई ठीक काया आज मुझे वो दिन आज मुझे पता लगा आज मुझे मुझे विद्धाई देखती है अज मुझे मा यादा रहे हैं मुझे पता दी यादा रहे हैं एक औरत की बातों को उपरा आकर अपने छोटे भाईों कैसी बाते करें यहां से निकल जाओं मैं कहा जाओं मैं कही जाओं लेकर मेरी आखो किया कि मत है जा चला जा जा यहां से बात सुनो बड़े भाई बात सुनो आपस की बात है घर की बात है कल ये बात भार निकलेगी बेज़ती हो जाएगी हमारी भाबी सिरी को समझा लो इस बात को यहीं दाब लो भाई साब मेरे पर गुसा क्यों किरते हो अरे तु जा यहां से ना तु लाड़ के काबिल है ना तु प्यार के काबिल है तेरी जैसे योची हरकते मैंने तुझे बेटी कितरे पाला और तु आस्टिन का साफ निकला क्या जिकल यहां से कहा निकल जाओ पहले मेरी बात सुनो सुना क्या कहना चाहता है लाड़ करैनिया मरगे भाई रहे भाई रहे मेरे लाड़ करैनिया मरगे भाई रहे किदेधर रहे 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 रहेसिदte किभेष्ट पाई o जर रहे रहे है ए मेरे पिंगला भाबी मारन आई मन सोची पूची कारन आई मेरी राब रो तारन आई बाई रे बाई रे मेरे लोग चुगरद धरगे बाई रे बाई रे मेरे लाद करन आई मरगे बाई रे मेरे बाई रे मेरे भगे बाई कर दो कर दो कर दो कंगला प्यारी माला तू ठक चोर जबारी इस घर में ना इजय तमारी बाई रहे बाई रहे किसे सेर पिंज रहे गरगे बाई रहे बाई रहे मेरे लाद करणिया मरगे बाई रहे किसे सेर लाद करें मेरे रहे ड affiliत रखने रहे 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 ढीड़ cave मेरे बाई रहे रहे अर्याmost राज पाट धने दोलेत सारा इस घर मैना मेरा रह गुजारा मात पिता ने सुर्ग से धार्या बाई रहे बाई रहे मन तेरे हवाल करके भाई रहे बाई रहे मेरे लाडर करन्या मर के भाई रहे मांगे राम पाई ना करवाले कुण बोला के दा करवाले नुगोली जले दा करवाले बाई रहे बाई रहे मेरे ने मीर ते बरगे भाई रहे मेरे लाडर करन्या मर के भाई रहे महराज क्या हुआ? हो ना क्या था महराणी हमने विक्रम को अपने महल में बुलवाया और आपकी कही हुई बातों पर उससे पूछताच की लेकिन उसकी बातों को और उसके वहवार को देखकर नहीं लगता कि उसने कुछ इस तरह की धरकत की होगी महराज हमने पहले भी कहा था कि हम जूट नहीं बोल रहे हैं हम भी नहीं कह रहे हैं कि आप जूट बोल रहे हैं लेकिन विक्रम के वहवार और उसकी बातों को देखकर हमें कुछ शंसेसा हो गया था इसलिए हमने अपनी मन की बात आपके समख्ष कह दी और महाराज अगर मैं अपनी बात सिद्ध करने के लिए आपके सामने सबूत प्रस्तूत करूं तो सबूत जी हाँ सबूत तो राणी हम भी आपको विश्वास दिलाते हैं कि अगर आपने सबूत पेश कर दिया तम उसे भरे दर्वार में आम अपराधी की तरह सजा देंगे और ऐसा दंड देंगे कि पूरा राज्य देखेगा तो सुनिए महराज नगर सेट की पुत्रवधू के साथ उसके अहां बोलो राणी बोलो उसके अवेश संबंध है नहीं राणी यहाँ भी तुम्हीं शायद कोई भर्म हुआ है फिकर मैं ऐसा नहीं कर सकता यह कैसे कह रहे रहे हूई तुम कैसे कह रहे ह्ये हैं महाराज, आपको अभी ही मुझे पर विश्वास नहीं हो रहा, क्या मैं जूट बोल रही हूँ, आप उस से बुलवा के खुद ही पूछ लीजिए, तो ठीक है, हम कल ही राज महल में नगर सेठ को बुलवा कर इस बात की सच्चाई जानेंगे, अगर ये बात सच पाई राणी तो हम विक्रम को देश निकाला दे देंगे, महाराज, मुझे मृत्यु रंड चाहिए, मृत्यु धर्ण? महाराज, अब भी आप विचार कर रहे हैं, आप कहां के नियायकारी हैं, उसने मुझे, मुझे भी नहीं छोड़ा, और आप… अगर ये बात सत्य पाई, तुम्हारी सोगंध खाता हूँ, कि कल राज महल में नगर सेठ और विक्रमा के ब्यान होने के बाद, विक्रम मिर्टु दंड कही अधकारी होगा। नग्या थे नता मोरे सुषेट जी बख्ये ग्राश अधनी चंत यह अधस है, इस इस मारन में जयाना आगी, नूल पड़ा दकू अधनी पड़ा देरा, क्योंके प्रम लान का मैशा कर दिया। करके दिया, ना गव आई दे, तब हमारे बाल का नको लूमा के पड़वाए देगा। और जगव आई दे आता वो भी जया बगवान का जी देना है, जो भी जूठी गवाई भी देनी ठीक हो लें उन्तों। यह वाई उसके पाच से क्यों लागरी है पिंगला वातायो वाई शायो अगरे उन्तों। मननती यह काम अच्छा नी लागता गवाई देर नी तना चाहिए पर के करें। आपने बढ़का का देखा ना तो शायरे न को लूमा के पड़वाओगी पर यह तो बात से तो मेरी बात सुने एक बढ़ए थानी सुनाओ। अच्छा नी शोले। अच्छा नी शोले ने बेन खोट मरावेगी। लिया से ठपैकर ज मेरे शर्खोस दरावेगी। बेक्रम सदे बोडे ने बेन खोट मरावेगी। बेक्रम सदे बोडे ने बेन खोट मरावेगी। देखी भी रघनी दुनिया मैं ऐसी मिली लगाई ना। क्यों देवर ने मरवावे या बात समझ मैं आई ना। वो कैटू कमांड ने आला दया डाण कैपाई ना। चंदा बरगी सूरत पर गिरडी खरवावेगी। बेक्रम सदे बोडे ने बेन खोट मरावेगी। क्यों करे चडिया पेट भरे जब रहता द्यान बाज के मां। बे सरम दे हूदी मान सखाइनी बडगी माल राज के मां। मुर्द सरापी दीर सवापी गेर खाप ताज के मां। बाईया के मन पढ़वा के रहे। बाईया के मन पढ़वा के खाप पर भरवावेगी। ब्यक्रम साथे भोड़े में दन कोट मरावेगी। ब्यक्रम साथे भोड़े में दन कोट मरावेगी। ब्यक्रम साथे ट्रेया के लिए भोड़े पर ब्यक्रम करा की बेटी को नया ऐसा खेल खेला देगी ना मान्या ते बात डान की आप जहर पेला देगी चक्तर वर्टी राजा इस माटी बीच मेला देगी रंगी नतखत और दजादरी तड़ा इस माटी बीच मेला देगी रंगी नतखत और दजा महल की तड़ा गिरावेगी ब्यकरम सादे बोडे ने देने खोटे मरावेगी ब्यकरम सादे बोडे ने देने खोटे मरावेगी महरा जाई इमान में गाया बनी ज्यान के प्यारी से बालत उपर कुफर तोलिरी पोड़ मुसीबत बहारी से मंगे राम क्या पेस चलेना बीरा की शरदारी से है थेली पैपेड शर्षम का हरा करावेगी ब्यकरम सादे बोडे ने देने खोटे मरावेगी ब्यकरम सादे बोडे ने देने खोटे मरावेगी बिया से थपे करज मेरे चरदो सादरावेगी ब्यकरम सादे बोडे ने देने खोटे मरावेगी हाँ तो महाजन जी आपके राज जी के परतिवफादारी और इमानदारी देखते हुए हमने आपको नगर सेट की उपादी सम्मानिक किया था और आज हम आचा रखते हैं कि उसी सम्मान को मत्या नज़र रखते हुए इस भरे राज दरवार में आप सत्य का साथ देंगे तो क्या महाराणी पिंगला जी ने जो आरोब विक्रम पर लगाया है वो सत्य है हम आपके मुक्स सुना चाते हैं अगर सेट क्या ये आरोब सत्य है जी महाराज, महाराणी जी ने जो विक्रम पर आरोप लगाया है, वो सत्य है सेट जी आपके कैसी बाते कर रहे हैं, आपने भी उपर जाना है, कुछ तो भगवान से डर के बोलिए मापके बेटे की जगह हूं, ये मेरी माताजी की जगह हैं, कैसा बयान दे रहे हैं, कैसी गवाई दे रहे हैं आप ये जूठी दरबार में सोच लीजे नगर सेट, आपका कहा हुआ हाँ या ना, किसी की जिन्दगे और मौत का कान भी बर सकता है, नगर सेट की आँखों में भै का कही नाम नहीं, लगता है, विकरम पर लगे आरोप सकते हैं, विकरम, विकरम, जी भईया, अब तुम्हे अपनी सफाई में कुछ कह मैं भगवान को हाजिर नाजिर मान के कहता हूँ, बड़े भाई, मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया, जो ये सेट जी गवाई दे रही है, पिंगला जी के दबाह हमें आकर गवाई दे रहे हैं, जूट है ये, सेट जी ने तो कहना कह दिया था, तुम अपनी बताओ, बता दिय मैंने तो जो बताना था, मैंने ऐसी कोई गलती ने की, अर महा जोड़का अभी आप से कहता हूँ, बहिए, अभी कहता हूँ, बहिए, बहिए, मत कहो, इस सिंगासन वा बैठे वे हम भाई, लिस्ते नाते, सब भूल जाते हैं, हमारे सामने तुम्हें एक अप्रा दियो, ठ फिर कहता हूँ भाईया मत को अब दूर हो जो मेरी